Hello everyone, welcome to MS Education TV. यदि आप एग्जाम में अच्छे मार्क्स लाना चाहते हैं तो आपको प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर के सॉल्यूशन करने बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं, क्योंकि प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर से जो है आपको सेम टू सेम जो क्वेश्चन है यानी कि रिपीटेड क्वेश्चन एग्जाम में देखने को मिलेंगे। यदि आप उन क्वेश्चनों को भी जो अच्छे से कर लेते हैं तो एग्जाम में जो है आप बेस्ट मार्क्स यानी कि बहुत ज़्यादा जो है अच्छे मार्क्स ईजिली ले पाएंगे। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा किस तरीके से आप जो है प्रीवियस ईयर के सोल्ड क्वेश्चन पेपर की PDF with आंसर जो है ईजिली डाउनलोड कर सकते हैं। सबसे पहले आपको कोई भी एक ब्राउजर ओपन करना है। यहाँ पे आपको दिख रहा होगा सर्च और टाइप वेब एड्रेस, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद इसके अंदर आपको टाइप करना है MS Education TV। ये जो नाम आप स्पेस दे के भी लिख सकते हैं। टाइप करने के बाद इसको सर्च करना है। जैसे इसको आप सर्च करेंगे तो यहाँ पे आपको जो है वेबसाइट मिल जाएगी। यहाँ पे आप देख सकते हैं MsEducationTV.com। इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। जैसे इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे तो ये जो वेबसाइट ओपन हो जाएगी, ऊपर इसका जो आपको यूआरएल मिल जाएगा, साइड में यहाँ पे आपको लोगो और ऊपर जो इसका नाम। आपको थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करना है। यहाँ पे आपको नाइन्थ क्लास, टेंथ, इलेवंथ और ट्वेल्थ के जो क्वेश्चन पेपर मिलेंगे। आप कौन सी भी क्लास का जो डाउनलोड करना चाहते हैं कर सकते हैं। ट्वेल्थ का, टेंथ का, किसी का भी आप जो डाउनलोड कर सकते हैं। ये मैं यहाँ पे आपको जो है टेंथ क्लास का डाउनलोड करके बता देता हूँ। यदि आपको ट्वेल्थ क्लास का करना है तो उसका भी सेम प्रोसीजर है, कोई दिक्कत नहीं है। आपको नीचे जो है ट्वेल्थ क्लास का मिल जाएगा। यदि आप थोड़ा सा नीचे चलेंगे तो आपको ट्वेल्थ क्लास के भी जो पेपर मिल जाएंगे। यहाँ पे मैं आपको जो है टेंथ क्लास का डाउनलोड करके बता देता हूँ। यदि आपको डाउनलोड 2023 का करना, 22 का करना हो, 21 का करना, वो मिल जाएंगे। 2024 के और जो आगे एग्जाम होंगे वो भी यहाँ पे आपको मिल जाएंगे। तो यहाँ पे देखिए मैं आपको डाउनलोड करके बता देता हूँ 2023 का। इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। जैसे इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे ये पेज ओपन हो जाएगा। थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे आपको सभी सब्जेक्ट मिल जाएंगे, इंग्लिश, हिंदी, इसी के साथ जो है मैथ, साइंस, आपको सोशल साइंस, फिजिकल एजुकेशन और जो संस्कृत है वो भी जल्दी आपको जो देखने को मिलेंगे। आप जो भी डाउनलोड करना चाहते हैं, जिसके भी आंसर डाउनलोड करना चाहते हैं वो कर सकते हैं। मैं आपको जो है मैथ्स का यानी कि गणित का जो पेपर है ये डाउनलोड करके बता देता हूँ किस तरीके से आप डाउनलोड जो है ईजिली कर सकते हैं। तो यहाँ पे डाउनलोड करने के लिए आपको जो है डाउनलोड आंसर दिख रहा होगा, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। जैसे इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक नई विंडो ओपन हो जाएगी। यहाँ पे आपको दिख जाएगा ऊपर लिखा हुआ है सेल, नीचे यहाँ पे आपको जो PDF का जो लोगो मिलेगा, ये आप लोगो देख सकते हैं PDF का। आपको थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करना है। जैसे ही नीचे स्क्रॉल करेंगे तो इसका कंप्लीट नाम आ जाएगा hbse class tenth maths answer 2023 PDF download. यहाँ पे आपको प्राइस मिल जाएगा, पहले प्राइस कितना था और अब प्राइस कितना है। तो यहाँ पे सेवेंटी रुपीज़ जो है ये रखा गया है। ये इसमें जो आपको ये जो मीडियम रहेगा इंग्लिश मीडियम रहेगा, इसमें आपको चारों सेट कंप्लीट देखने को मिलेंगे। आंसर के साथ साथ आपको सॉल्यूशन मिलेंगे, यानी कि इसके अंदर जो है विद सॉल्यूशन जो भी डायग्राम वगैरह हैं जहाँ पे भी ज़रूरत है कंप्लीट पेपर का सॉल्यूशन मिलेगा, आपको कोई भी डाउट नहीं रहेगा। अब डाउनलोड करने का जो प्रोसीजर है, यहाँ पे देखिए आपको एक ऑप्शन दिख रहा होगा ऐड टू कार्ट। यहाँ पे यदि आप दो करना चाहते हैं, एक करना चाहते हैं PDF वो कर सकते हैं। तो आपको एक ही PDF करनी है, दो की क्यों जरूरत है।
क्योंकि एक PDF जो है सेम ही होती है, दो करेंगे तो भी सेम है। तो आपको जो है यहाँ पे ऐड टू कार्ट जो ऑप्शन दिख रहा है इसके ऊपर क्लिक करना है। जैसे इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आपकी जो PDF है ये कार्ट में जो ऐड हो जाएगी। अब आपको चेक करना है कि आपकी PDF कहाँ पे ऐड हुई है या हुई है नहीं हुई है। जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको एक ग्रीन स्क्रीन मिल जाएगी थोड़ी सी ऊपर। इसका मतलब ये है कि आपकी जो PDF है वो कार्ट में यानी कि ऐड हो गई। अब आपको कार्ट देखना कहाँ पे है, तो यहाँ पे आपको तीन जो है लाइन दिख रही होंगी राइट साइड में। कहाँ पे मैं आपको फिर से दिखाता हूँ, यानी कि जो आप वेबसाइट है उसमें आपको राइट साइड में ऊपर ऊपर यहाँ पे तीन लाइनें मिलेंगी। इन तीन लाइनों के ऊपर जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपके सामने जो है ऑप्शन शो हो जाएंगे। ऑप्शन यहाँ पे आप देखते हैं कौन कौन से हैं, शॉप, कार्ट, चेक आउट। तो आपको जो यहाँ पे कार्ट का एक ऑप्शन मिलेगा, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। जैसे इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे तो आपने जो PDF डाउनलोड करने के लिए जो सेलेक्ट की थी वो यहाँ पे आपको शो हो जाएगी। यदि कैंसिल करना चाहते हैं तो यहाँ पे जो क्रॉस का बटन है, प्रोडक्ट का नाम आ जाएगा, उसका प्राइस आ जाएगा, कितनी क्वांटिटी है एक डाउनलोड करनी है वो आ जाएगी। थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे आपको जो है एक ऑप्शन मिलेगा प्रोसीड टू चेकआउट का। आप ध्यान से देखेंगे टोटल जो प्राइस है इसका सेवेंटी है, कोई एक्स्ट्रा चार्ज नहीं है। इसमें आपको कंप्लीट सॉल्यूशन मिलेगा। प्रोसीड टू चेकआउट, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। जैसे इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ से आपको जो है एक नया पेज मिलेगा चेकआउट का। इसमें आपको बिलिंग डिटेल्स भरनी है। इसमें पहला जो आपको फर्स्ट नेम, सॉरी आपका नाम आपको भरना है, आपको जो है अपनी फ़ोन नंबर डालना है, आपको ईमेल आईडी डालनी है। ये आपको डालनी ज़रूरी है। ये इसलिए ज़रूरी है, एक तो डाउनलोड करने में आपकी हेल्प करेगी, और दूसरा ये है कि बाय the chance आपकी PDF डाउनलोड नहीं होती है, कोई दिक्कत आती है तो आप मेरे से जो है Instagram, Facebook या Twitter पे जो है मैसेज कर सकते हैं और अपना मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी बता सकते हैं कि मैंने इससे जो है डाउनलोड की थी लेकिन मेरी पेमेंट कट गई लेकिन PDF डाउनलोड नहीं हुई, तो मैं आपको डायरेक्ट वहीं पर सेंड कर दूंगा। बाय the chance ये ऐसा केस बहुत कम होता है, आपको यहीं पर PDF डाउनलोड का ऑप्शन मिल जाएगा। तो यहाँ पे मैंने जो है डिटेल भर ली है, यहाँ पे मैंने नाम डाल दिया, मोबाइल नंबर डाल दिया और इसके नीचे ईमेल आईडी डाल दी। ये मैंने हाइड कर रखा सिक्योरिटी रीजन से। सभी डालने के बाद आपको जो है नीचे एक ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पे आप देख सकते हैं I have read all agree to website, यानी कि ये जो बॉक्स आपको खाली मिलेगा, इस बॉक्स के ऊपर आपको जो टिक यानी कि टिक करना है, ये आपको टिक दिख रहा होगा, आपको खाली बॉक्स मिलेगा, इसके ऊपर टिक करना है। टिक करने के बाद ये जो है नीचे एक आपको ऑप्शन मिल जाएगा प्लेस्ड ऑर्डर का, यहाँ पे आप देख सकते हैं प्लेस ऑर्डर का, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। जैसे इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे नई विंडो आपके सामने ओपन हो जाएगी, जिसमें ऊपर आपको दिख जाएगा यहाँ पे इंस्टा मोजो। नीचे थोड़ा चलेंगे तो आपको रुपये मिल जाएंगे। यदि आप bar code sorry Q R code scan करके पेमेंट करना चाहते हैं तो इसको डायरेक्ट स्कैन कर सकते हैं मोबाइल से किसी और मोबाइल में जिसमें चलता हो। यदि आप और फ़ोन पे, गूगल पे वगैरह चलाते हैं तो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा इंटर यूपीआई आईडी।
इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। जैसे इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने यहाँ पे ऑप्शन आ जाएंगे, आप कौन सी एप्लीकेशन से पेमेंट करना चाहते हैं, भीम, फ़ोनपे, गूगल पे, पेटीएम, अदर जो और यूपीआई आईडी हैं उसके लिए यूपीआई एप्लीकेशन है उनके लिए यहाँ पे आप जो क्लिक कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे आपको फ़ोन पे से करके दिखा देता हूँ। ज़्यादातर जो कैंडिडेट है उनके पास फ़ोन पे, गूगल पे, पेटीएम वगैरह सब कुछ होता है। तो यहाँ पे मैं आपको फ़ोन पे से करके दिखाता हूँ, बाकी का भी सेम प्रोसीजर। फ़ोन पे के ऊपर जैसे ही क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको जो है आपको आईडी भरने का ऑप्शन मिलेगा। यहाँ पे मैंने आईडी डाल दी है। आईडी जो है किसी भी फ़ोन में हो फ़ोन पे की वो आईडी डालनी है। जैसे हो सकता है किसी कोई मोबाइल नंबर से जो फ़ोन पे चलाता हो, कोई किसी अपने नाम से फ़ोन पे चलाता हो, वो आईडी यहाँ पे डालनी है। डालने के बाद एक ब्रैकेट में यहाँ पे आपको साइड में आपको एक ऑप्शन दिख रहा होगा वाई बी एल, इसको सिलेक्ट करना ध्यान से ज़रूरी है। जैसे इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे तो आपको जो है एक आईडी के ऑप्शन मिलेगा कि आपकी जो आईडी है ये किस नाम से है, तो वाई बी एल है, आई बी एल है, ए एक्स एल है। तो आपको कंप्लीट जो आपका यूपीआई आईडी है वो यहाँ पे डालनी है। तो यहाँ पे सिलेक्ट कर लिया है, जो भी आपकी जो यूपीआई आईडी फ़ोन पे में जाके देखेंगे ना वहाँ पे आपको दिख जाएगी। तो ए एक्स एल सेलेक्ट कर लिया। यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलेगा वेरीफाई एंड पे, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। जैसे इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको नीचे एक स्क्रीन मिलेगी, यहाँ पे लिखा हुआ है वेटिंग, यानी कि आपको वेट करना है। और उसके नीचे यहाँ पे एक इस तरीके से जो है मोबाइल के ऊपर एक अंगुली का जो है निशान बना और उसके नीचे लिखा हुआ है कि check your phone for verification notification on the PhonePe, यानी कि आपने जो फ़ोन पे नंबर डाला है उसके ऊपर जो है पेमेंट के लिए एक नोटिफिकेशन चला जाएगा। अब मैं यहाँ पे आपको फ़ोन पे खोल के दिखाता हूँ। तो फ़ोन पे जैसे ही खोलेंगे, फ़ोन पे खोलते ही ऊपर आपको जो यहाँ पे रिक्वेस्ट का एक ऑप्शन मिलेगा, उसके नीचे आपको जो है प्राइस मिल जाएंगे, उसके नीचे आपको जो है पे करने का ऑप्शन मिलेगा, यानी कि अभी जो है पेमेंट करनी है। तो इस पे के ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको जो है आपके जो पिन वगैरह है वो डालने हैं। डालने के बाद यहाँ पे जो पेमेंट है ये सक्सेसफुल का ऑप्शन आ जाएगा। अब आपको क्या करना है, बैक बटन नहीं दाबना है, इस बात का आपको ध्यान रखना है। आपको जो बैक बटन है वो बिल्कुल भी नहीं दाबना है। आपको क्या करना है, साइड में जो मेन्यू का जो ऑप्शन होता है जिससे आप जो है अदर जो एप्लीकेशन है उनको बैकग्राउंड में देखते हैं, वो वापस से आपको जो है जिस ब्राउजर में आपने ओपन किया है वो डायरेक्ट ओपन कर लेंगे, यानी कि जहाँ से आपने पेमेंट की थी वहीं जो है आपको लिंक दोबारा ओपन करना है, यानी कि जिस ब्राउज़र में आपने इसको खोल रखा है पेमेंट के लिए वहीं आपको दोबारा से जो है वो खोलना है। खोलने के बाद यहाँ पे thank you का ऑप्शन मिल जाएगा कि आपका जो ऑर्डर है वो रिसीव हो गया है। यहाँ पे आपको ऑर्डर नंबर मिलेगा, पेमेंट मिल जाएगी, डेट कब हुई थी। नीचे यहाँ पे आपको जो प्रोडक्ट का नाम मिलेगा कि प्रोडक्ट का क्या नाम है। नीचे यहाँ पे आपको जो है कितनी बार और डाउनलोड कर सकते हैं, तो बिना पेमेंट के आप दो बार और डाउनलोड कर सकते हैं यदि आपको करना हो। अब यहाँ पे डाउनलोड का जो एक दिख रहा होगा कॉलम इस तरीके से, यहाँ पे जो आपको डाउनलोड का बॉक्स मिलेगा। जैसे ही इस जो बॉक्स आपको दिख रहा होगा इसके ऊपर आप क्लिक करते हैं, यानी कि आप जो इसके ऊपर क्लिक करेंगे, जब क्लिक करते ही जो है आपकी PDF डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगी। कहाँ पे चेक करनी है, तो मोबाइल का जो ऊपर से मेन्यू को नीचे की तरफ खींचते हैं तो खींचने के बाद वहाँ पे आपको जो डाउनलोड मिल जाएगा।
अगर वहाँ नहीं मिलता है तो आपको जो ब्राउज़र है, जो भी ब्राउज़र है उसमें साइड में आपको तीन बिंदु मिलेंगे। उन तीन बिंदुओं पर जब आप क्लिक करते हैं तो वहाँ पे डाउनलोड का ऑप्शन मिलेगा। जैसे ही ये PDF आपकी डाउनलोड हो जाती है तो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा कि डाउनलोड कंप्लीटेड, की डाउनलोड कंप्लीट हो चुकी है। जैसे इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे तो ये जो PDF ओपन हो चुकी है। आप ध्यान से देखिए, आपको ऊपर देख सकते हैं class tenth math solve question paper 2023 all sets A B C D. अगर आप देखेंगे तो इसमें आपको कंप्लीट सॉल्यूशन मिलेगा, यानी कि ऊपर वाला जो क्वेश्चन है ये आप देख सकते हैं। नीचे जैसे सेकंड क्वेश्चन है आप देख सकते हैं, इसका अकेला आंसर नहीं दे रखा, नीचे इसका सॉल्यूशन भी दे रखा है, तो आपको समझने में आसानी होगी। ऐसा नहीं है अगर मैं आपको आंसर आंसर दे दूंगा तो फिर आपको जो है कोई सॉल्यूशन नहीं होगा, क्योंकि आपको समझ में तो नहीं आया कैसे आया सॉल्यूशन। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसके जीरोज निकालने हैं तो इसका कंप्लीट सॉल्यूशन दे रखा है। तो इसलिए जो है PDF जो है आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है ये प्रीवियस ईयर की। अब यदि आपको क्लास ट्वेल्थ के करने हैं तो दोबारा से आपको वेबसाइट ओपन करनी है, आपको थोड़ा नीचे स्क्रॉल करना है। यहाँ पे आप ट्वेल्थ क्लास के भी कर सकते हैं। ट्वेल्थ क्लास के 2023 के यदि आपको करने हैं, 22 के करने हैं, वो भी यहाँ से आप कर सकते हैं। यदि कोई क्वेश्चन पेपर अभी जो है अवेलेबल नहीं है तो जल्दी आपको जो प्रोवाइड करवा दिया जाएगा उसका सॉल्यूशन भी। यहाँ तक जो वीडियो अपनी कंप्लीट हो चुकी है, वीडियो अच्छी लगी तो उसको लाइक करिए, अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें। आपका जो है कौन से सब्जेक्ट का जो है पेपर डाउनलोड किया है या आप करने वाले हैं तो ज़रूर एक बार कमेंट सेक्शन में बताएं। यदि आपको सोल्ड क्वेश्चन पेपर की वीडियो देखनी है तो मेरे यूट्यूब चैनल के ऊपर जाके आपको मिल जाएगी, वहाँ से आप जो डाउनलोड कर सकते हैं। और यहाँ पे वेबसाइट का डायरेक्ट लिंक भी मिल जाएगा, वहाँ से भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। Thanks for watching.